हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग मैं हूँ आपका दोस्त आज और आप देखने टिक डिक्स भी आज की इस वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से इलेक्रिकल इंजीनियर LV Switch Gear Company जो होती है उसका जो GA ड्राइंग होता है उसको चेक करता है यानि जो Switch Gear Company ड्राइंग बना कर सब्मिट करती है इलेक्रिकल इंजीनियर को अप्रूफ करने के लिए तो वो इंजीनियर किस तरह से उस ड्राइंग को चेक करता है और उसमें रिमार्क्स अपना देता है इस वीडियो में हम डीटेल में देखेंगे और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि एलेक्रिकल इंजिनिन की जॉब इंटरव्यू से रिलेटेड इस तरह की इनफॉर्मेटी वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किये हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं यह जो सामने आप देख रहे हो यह मेरा एक ड्राइंग है जो हमारा एक supplier है जो कि switch gear company है उन लोगों ने यह ड्राइंग prepare करके हमें दिया है ताकि हम लोग इसको confirm कर सकें कि यह हमारा जो यह smdb है यह smdb का ड्राइंग है जैसा कि आप देख सकते हो यह typical smdb है ठीक है तो यह ड्राइंग हम लोग चेक करते हैं कि हमें किस तरह का इस तरह का ही हमें smdb चाहिए यह general architecture ट्राइंग है smdb का मतलब यह इसका जो है यह फेसिया देखा रहा है यह external वीव है यह इसका internal वीव है तो इसमें हम लोग देखेंगे कि यहां पर सबसे पहले हम लोग देखते हैं यह जैसे आप देख सकते हो नस्दीक से बाहर साइड में यहां पर आपको स्रीफ यहां प देखा रहा है तो अगर यहां पर हमें इंडिकेशन लैम के इलावा और भी कुछ चाहिए लेट से हमें एमीटर और वोल्ट मीटर चाहिए तो हम यहां पर मेंशन करेंगे कि यहां पर हमें एमीटर भी चाहिए और वोल्ट मीटर भी चाहिए या फिर अगर हमें MFM मतलब म दबाते हैं इसमें यहां पर आप देख़ो यह आप देख सकतेँ यह सबसे बड़ा breaker लगा हुआ इनकमर है इनकमर हमारा फॉर पॉल का है let's say हमारा जो केबल इंटरी है let's say अगर हमारा टॉप हो तो हम इसको ऐसा रिमार्स दे अन टॉप मतलब टॉप इंट्री पे रहेगा और यहां पर ऐरो से ऐसे दिखा सकते हैं कि हमें यह इनकमर इधर चाहिए उसके बाद यहां पर आप देखो कि यह जो है सारा ओड़ोइंग है जब इनकमर उपर जाएगा तो ओड़ोइंग आटोमेटिकली नीचे साइड में आ इनकमर ऊपर रहेगा यह जनरली जो है बेस्ट यह होता है कि इनकमर सारा इनकमिंग केबल नीचे से आए और ओड़ोइंग ऊपर से रहे बट किसी किसी पार्टिकुलर केस में अगर हम लोग का केबल इंट्री अगर टॉप से आ रहा तो हम लोग टॉप में भी इनकमर रख हुआ इंडोर आउट्डोर तो यहां पर इंडोर में लगेगा हमारे लेक्टिक रूम में रहेगा इसी तरह और भी सारा कुछ मेंचन है बस बार साइज यहां पर मेंचन किया हुआ है कि वन इंटु 20 इंटु 10 सेंटीमीटर का बस बार है और उसके बाद आर्थ का 20 210 to 100 ख्रीक है तो यह आप देख सकते हो कि यह बस बार का साइज भी मेंचन है अगर हमें बस बार का साइज बरहाना है लेट से हमें चाहिए 30 इंटु 10 हमें हाँ पर मेंचन कर सकते हैं कॉमेंन में बस बार जो है ऐसे करकर हम लोग लिख सकते हैं बस बार ये जो है हमें 30 into 10 का चाहिए तो ऐसे हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं उसके बाद ये तो हमारा स्टार्ट हो गया ये उसके बाद वाला इसके अंदर वाले पेज में आप देखो इसका इन लोगों ने सिंगल लाइन डाइग्राम बनाया है ये जैसे आप देख सकत है जैसा कि आप देख सकते हो इसको नजदीक लाकर मैं आपको देखाता हूं कि ये देखो आप 200 एंप्यर का फोर पोल का इनकमर में है और इसका पांच आउट गोइंग है 63 63 63 63 63 सारा 63 है और 25 किलो एंप्यर है इसका ब्रेकिंग पॉइंट अगर हमें 36 वाला चाहिए तो हम यहां पर मेंचन कर सकते हैं कि हमें 36 चाहिए यहां भी यह 25 है यह भी 25 है यह आप देख सकते हो उसके बाद अब हम लोग जो है यह आप देख सकते हो इसमें बस बार का साइज भी लिखा हुआ है ठीक है बस बार तो यहां भी मेंचन हो गया था हमारा पहले ही उसके बाद यहां पर B.O.Q. भी उन लोगों ने मेंशन किया है, अभी देखिए, यह कौन सा मॉडल है, पार्ट नमबर सारा कुछ यहां पर आपको मेंशन किया हुआ है, कि कौन सा पार्ट नमबर है यह हमारा, और कौन सा ब्रांड है, मेक है, अगर हमें जो ब्रांड कुछ और चाहिए, लेट से यहां पर आप Inclosure का Size है, Inclosure का Size भी मेंशन किया हुआ, अगर Inclosure का Size आपको कोई दुसरा चाहिए, लेट से हमारा Depth और कम होना चाहिए, 250 नहीं, 200 ही चाहिए हमें, तो इसको हम लोग कट करके 200 लिख सकते हैं Depth में, ठीक है, Height और Width अपने हिसाब से, अगर कहीं लोग डेंगे नहीं बना सकते हैं अगर उसका हुआ है इसके जगा को सब्सक्राइब और सकते हैं यह हमारा लोड ही में सकते हैं सिंगराइन डाइग्राम सब्सक्राइब को corazón सब्सक्accimens निया हमस्क्राइब निए उसक आगी से लुछ मेन लगा हुआ है यहां भी हमारा 200 है उसी तरह हमारा ओट गोईंग सारा 63 एंपेर का ही यह आप देख सकते हो और सारा 3 पोल का है सेम सेम 63 और 3 पोल का है तो इस तरह से हम लोग अपने लोड शीडियूल से भी एक बार मतलब उसको मिलाते हैं कि सारा जो है हमारा SMDB के जो है किलियर है और उसके इलावा हमारा enclosure size और general architecture कि इस तरह से रहेगा उपर में लेट से अगर हमारा cable entry उपर से आ रहा है तो अगर हमें लेट से देखो यहां पर बस बार भूत ऊपर तक आ रहा है लेट से हमारा cable ज्यादा ऊपर से आ रहा है तो हम लोग यहां पर mention कर सकते हैं कि यह जो space हमें कम से कम जो है 10 cm चाहिए हमें यह mention कर सकते हैं हम लोग तो यह तो हो गया हमारा एक चीज उसके बाद हम लोग DB पर आ हुआ है यह फेसिया है यह देखो इसका internal architecture आप देख सकते हो यह है इसमें आप देख सकते हो कि यह हमारा कितना रोका DB मेंशन किया हुआ 1 2 3 4 5 और यह जो है 584 लिखा हुआ है इसका मतलब यह 24 मॉडियूल वाला DB है तो यह अगर 24 मॉडियूल वाला DB है लेट से अगर हमार 16 मॉडियूल और फाइव रो वाला चाहिए यह हम लोग मेंशन कर सकते हैं उसके बाद इसके नीचे आते हैं यह जो हम इन लोगों ने पूरा यह बनाया है यह किस तरह से किया हुआ है यह इसका पूरा सिंगल लाइन डाइगराम बनाया हुआ है तो अब हम लोग जो हमारा यह DB का है शीडियूल ठीक है तो उसके हिसाब से हम लोग इसमें मिलाएंगे कि सेम सेम है की नहीं तो हमारा इंकमर 63 एंपेर का TPN है यहां यह आप देख सकते हो तो यहां भी जो है आपका DB में देखो यह हमारा 63 एंपेर का TPN है यहां पर आ रहा हुआ है उसके बाद हमारा जो है यह जो है हमारा यह देखेंगे हम लोग चेक करेंगे कितना हमारा जो है यहीं सीव एक सेच्शन है तो 1,2,3,4,5,6,7,8 यहां भी हमारा 8 होना चाहिए तो देखेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 section है total उसके बाद सीधा सीधा single single breaker और size हम लोग मिलाएंगे यहाँ 10 का है 10 का है 10 का है तो यहाँ भी पहले section में हमारा बस 3 breaker है तो यहाँ भी देखेंगे यह देखो आप नजदीक से देख सकते हैं यह हमारा 10 का है 10 का है 10 का है और उसके लावा यह जो ELCB है इसमें भी हम लोग लोड शीडूल सी मिलाएंगे कि 40A का 100mA का पाहला दूसरा 40A 100mA का तीसरा 40A 30mA का जो कि socket के लिए हम लोग यूज करते हैं तो यह सारा 30mA है 30mA है फिर 100mA जो कि AC के लिए हम लोग यूज किया है यहाँ पर आप देखो यह UVR पलस टाइमर लगाया हुआ ओट्डोर के लिए यह UVR पलस टाइमर लगाया हुआ है यह जो कि एक regulation है UAE का कि UVR पलस टाइमर चाहिए AC के लिए तो यहाँ पर जो है हम लोग वही देखेंगे यह देखो पहला section हमारा 100mA का दूसरा 100 है सब्सक्राइब नहीं है तो हम लोग उसको चेंज कर सकते हैं उसके बाद हम लोग DB में भी आते हैं जहां सिंगल फेस है सिंगल फेस है कि नहीं उसके बाद यहाँ पर देखो हमारा एक section में यह 40A का त्री फेस का यहाँ पर एक लगा हुआ है यह आप देख सकते हो हम लोग चेक कर लेते हैं क्रॉस चेक यहाँ पर आपको सिंगल सिंगल चेक करना होता है कि एकदम सेम सेम है कि नहीं तो यहाँ पर आप देखो अगर हम हमें चांड है कि सब्सक्राइब के सब्सक्राइब और कुछ से चाहिए लeg क्ने सना नबगत साण और सब्सक्राइब ngon श्राइब प्रप्रणी सब्सक्राइब यहां पर हम लोग लिख सकते हैं तो इस तरह से जो है को रिमार्च देते हैं यह सारा स्काइन करके हम लोग जो switch gear company होगी उसको भेजेंगे कि ये design जो है हमारा जो है इस तरह से change करो और फिर से वो change करके वो देगा उसके बाद फिर से हम लोग उसको approve कर सकते हैं आई होप कि आपको वीडियो पूरी तरी के समझ में आ गया होगा अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब मैं चैनल मिलते हैं नेक्ट वीडियो में एक नए टोपिक के साथ तब तक के लिए बाई बाई